नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। RJD सुप्रीमो lalu prasad yadav ने टिकट बंटवारे में क्या भेदभाव किया? क्या उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं का ख्याल नहीं रखा? उन कार्यकर्ताओं का ख्याल नहीं रखा जो वर्षों वर्षों की मेहनत करते हैं और जब टिकट देने की बारी आती है तो टिकट किसी और को थमा दी जाती है। यही नहीं, उन पर पूर्व केंद्रीय मंत्री और पूर्व सांसद देवेंद्र प्रसाद यादव ने तो टिकट बेचने तक की तोहमत लगा दी है, जो उनकी ही पार्टी के मेंबर भी हैं। हम आपको बता दें कि देवेंद्र प्रसाद यादव ने RJD सुप्रीमो को चिट्ठी लिखकर खूब खरी खोटी सुनाई है और यही नहीं, उन्होंने कहा है कि यही हाल रहा तो आप फिर जीरो पर आउट होंगे और इसका असर आने वाले 2025 के विधानसभा चुनाव पर भी पड़ेगा और आप एक युवा के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। शायद उनका इशारा tejashwi yadav की ओर है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार संतोष कुमार जी हैं। इनसे समझते हैं कि क्या सचमुच RJD सुप्रीमो lalu prasad yadav ने जो टिकट बंटवारे किए हैं उससे भेदभाव और किसी तरह की अनियमितता और कहिए कि कार्यकर्ताओं के साथ खिलवाड़ की बू आती है। संतोष जी,
देखिए, जब भी चुनाव होता है, टिकट बंटवारा होता है, तो आरोप प्रत्यारोप का दौर हर बार से होते होते रहता है। और टिकट बंटवारा का में, में बेचने का भी आरोप लगता है, कार्यकर्ताओं की अनदेखी की भी आरोप लगता लगते रहता है। तो ये हर चुनाव का कोई नई बात नहीं है। और देवेंद्र यादव जैसे व्यक्ति अगर लगा रहे हैं तो इसे गंभीरतापूर्वक इस पर विचार करना चाहिए, क्योंकि देवेंद्र यादव वो शख्स हैं जिन्होंने कर्पूरी ठाकुर के लिए अपना सीट छोड़ा था, इस्तीफा दिया था और कर्पूरी ठाकुर जी मुख्यमंत्री बने थे। उसके बाद देवेंद्र यादव लगातार चुनाव जीतते रहे और आज वो आरोप लगा रहे हैं तो इस पर विचार करने की ज़रूरत है। और उन्होंने पत्र लिखा है, अगर इसमें कहीं भी सच्चाई है तो भाई इस पर जांच की आवश्यकता है। लेकिन जहां तक देखा जाए देवेंद्र यादव को, तो लालू प्रसाद के जनता दल के समय से वो साथ थे, लगातार चुनाव जीतते रहे थे। और देवेंद्र प्रसाद यादव को लालू प्रसाद ने केंद्र में मंत्री भी बनवाया।
जी जी।
जब सरकार बनी देवगौड़ा, एच डी देवगौड़ा की, तो उन्होंने देवेंद्र यादव को मंत्री बनाया। फिर गुजरात की सरकार में उसमें भी उनको मंत्री बनाया, बड़ा मंत्रालय दिया उनको, और सांसद का लगातार जीतते रहे।
तो अगर देवेंद्र प्रसाद यादव आरोप लगा रहे हैं तो क्या उस समय जब टिकट देवेंद्र प्रसाद यादव को दिया गया था, क्या उस समय भी पैसा दिया था, बेचा गया था क्या? और जब उस समय उनको टिकट दिया गया तो भाई सही, एक देवेंद्र यादव के क्षेत्र का मान लिया जाए तो देवेंद्र यादव को कई बार टिकट इधर, कई बार चुनाव, मुझे लगता है कि तीन चार चुनाव से लगातार वो चुनाव हार रहे हैं। तो बार बार टिकट तो उनको दिया नहीं जा सकता। और एक tejashwi yadav अब यूथ ब्रिगेड लेकर के चल रहे हैं, नए लोगों को। आप देखे होंगे जितने लोगों को टिकट मिला है ज़्यादातर यूथ हैं, पचास के आसपास के लोग हैं, न कि सत्तर। और देवेंद्र यादव जी का उम्र भी, ये भी जेपी आंदोलन के नेता हैं, कर्पूरी ठाकुर के समय के नेता हैं, तो इनका भी हाँ, ये भी पचहत्तर अस्सी के पार आ गए हैं।
हम्म, हम्म। लालू जी के करीब के आसपास के ही होंगे।
तो अब इन लोगों को एक बोला जाता है कि मार्गदर्शक मंडल में रहना चाहिए सब लोगों को, और चुनाव में युवाओं को मौका देना चाहिए। और अगर आरोप लगता है लालू प्रसाद पर तो हो सकता है दो चार दस सीटों में हो सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि ज़्यादातर सीटों में तो उन्होंने कार्यकर्ताओं को दिया है और ऐसा अच्छा समीकरण बनाया है। आप देख लीजिए गया से भाई एकदम यूथ कार्यकर्ता सर्वजीत को उन्होंने टिकट दिया, जहानाबाद से सुरेंद्र यादव को टिकट दिया, नवादा से कुशवाहा वो भी पार्टी का कार्यकर्ता उनको भी टिकट दिया गया। मुंगेर में मान लीजिए उन्होंने नए को लाया, लेकिन वो भी लालू के समर्थक ही रहे हैं और उनकी पत्नी को टिकट दिया। उसके बाद हाँ, लालू प्रसाद ने गलती की, मान लीजिए पटना पाटलिपुत्रा सीट, पाटलिपुत्रा सीट पर बेटी को देना बहुत बड़ी गलती मुझे लगता है, नासमझी कहा जाए या जिद नासमझी ही कहा जाएगा कि जिसका राज्यसभा और लोकसभा में कोई अंतर है नहीं और चार साल बचा हुआ है, फिर भी misa bharti को टिकट देना, तो इसे तो नासमझी क्या बेवकूफ़ी कहा जाएगा कि अगर जीत भी जाती है तो उन राज्यसभा सीट भाजपा के खाते में, भाजपा अगर लोकसभा जीतती है तो मीसा राज्यसभा रहेगी, अगर मीसा लोकसभा जीत जाती है तो भी वो सीट राज्यसभा राजद के खाते में तो आना नहीं है। तो एक प्रकार से बेवकूफ़ी कहा जाएगा। उसके बाद आ जाइए आप हाजीपुर, तो हाजीपुर में अभी तक उन्होंने तय नहीं किया किसको देना है। आप आ जाइए वैशाली, तो वैशाली में उन्होंने मुन्ना शुक्ला को शायद दे रहे हैं, तो वो भी बाहरी हैं, उनके पार्टी के नहीं हैं। छपरा rohani achariya को दिया गया है। फिर आप आ जाइए महाराजगंज, फिर आ जाइए जमुई, तो पार्टी वर्कर को ही दिया गया है। तो आप जा उजियारपुर पार्टी वर्कर ही, दरभंगा पार्टी वर्कर ही हैं पुराने, मधुबनी आप ले लीजिए, सब जगह।
हम्म,
और फिर समीकरण का भी खेल होता है। अब मुकेश सहनी, तो पार्टी को आगे बढ़ाने के लिए गठबंधन धर्म में मुकेश सहनी को लाया गया, मुकेश सहनी को, और मुकेश सहनी को वो सीट दिया गया। तो देवेंद्र यादव की नाराज़गी मुकेश सहनी से है कि उनको कोई नहीं जाता, लेकिन गठबंधन धर्म में लाए मुकेश सहनी को लाया गया तो उनको तीन सीट दिया गया, तो उसमें उनके खाते में झंझारपुर गई। तो वहाँ पर इस बात को लेकर उनकी ज़्यादा नाराज़गी है। उनको उम्मीद थी कि गठबंधन में उनको सीट मिलेगा तो वो जीत जाएंगे, लेकिन लगातार इधर
हम्म, देवेंद्र यादव ने एक खास करके जो कुन कुछ सीटों का उन्होंने जिक्र किया है, उसमें एक सीट औरंगाबाद का भी है, जहां अभय कुशवाहा को टिकट दिया गया है और वो जेडीयू से गए हैं। उसी तरह से उन्होंने बीमा भारती का भी जिक्र किया है कि जो जेडीयू में थे उनको रिजाइन करवा के आप जो है टिकट दिए, जबकि वो सीट छोड़ा जा सकता था पप्पू यादव के लिए।
हाँ, निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर पप्पू, लेकिन पप्पू यादव भी तो RJD के नहीं थे, बीमा भारती नहीं थी। देवेंद्र यादव अगर पप्पू यादव की वकालत कर रहे हैं तो पप्पू यादव तो नहीं। हाँ, अभय कुशवाहा बाहरी उम्मीदवार थे, फिर बीमा भारती भी बाहरी उम्मीदवार हैं, पप्पू यादव भी बाहरी उम्मीदवार हैं, मुन्ना शुक्ला भी बाहरी उम्मीदवार हैं। ऐसे कई लोग, कई लोग हैं, कई उम्मीदवार हैं जो बाहरी हैं, जिनको कि ला करके टिकट दिया गया है।
हम्म, जी जी जी।
तो उसको लेकर के आलोचना जायज़ है कि भाई जो पार्टी का वर्कर कर रहे हैं, लगातार पार्टी का के लिए संगठन का काम कर रहे हैं, और जब चुनाव लड़ाने की टिकट देने की बारी आती है तो बाहर से आयातित माल को आपने उम्मीदवार बना देते हैं। तो ये उनकी नाराज़गी जायज़ है और इस पर विचार करना चाहिए भाई कि भाई संगठन में फिर वर्कर क्यों काम करेगा। अगर आप बाहरी लोगों को ही टिकट दीजिएगा तो फिर संगठन में क्यों कोई जान देगा अपना, सब लोग अपना बाहरी आएंगे और टिकट ले जाएंगे। लेकिन इसके भी पीछे कई कारण होते हैं, राजनीतिक कारण होते हैं। सीट निकालने की बात आती है तो जातीय समीकरण को ध्यान में देख करके टिकट दिया जाता है। तो मुझे लगता है कि करीब दस सीट ऐसे होंगे जो कि बाहरी लोगों को ला करके दिया जाए गया है।
जी। ए, एक चीज़ और है कि आपने कहा कि जो यंग लोगों पे भरोसा किया गया है, लेकिन आपने इसके साथ जिक्र किया सुरेंद्र यादव का। बांका में देखिए जयप्रकाश यादव जो मतलब काफ़ी सीनियर लीडर हैं, और यही नहीं उनकी छवि उनके क्षेत्र में काफ़ी ख़राब है। लोग जो है तरह तरह की बातें करते हैं। पिछली पिछला चुनाव भी वो हा, हार गए थे और हारे हैं तो बहुत भारी मतों से हारे हैं। उनके भाई विजय प्रकाश जो है जमुई में श्रेयसी सिंह ने कितने भारी अंतर से हराया है, अगर फिर उन्हें टिकट थमा दिया जाता है तो इसे क्या कहा जाए?
देखिए, निश्चित तौर पर जयप्रकाश यादव को टिकट देना, चूँकि वो पार्टी वर्कर हैं, पार्टी वर्कर के नाते देखा जाए तो वो ठीक है, लेकिन बार बार जो चुनाव हार रहे हैं उनको देना मतलब कहीं से ठीक नहीं है। और जो वहाँ का समीकरण है तो उसमें जयप्रकाश यादव को उन्होंने, मेरी जो जानकारी है वो misa bharti के जीत के कारण उनको टिकट मिला है। misa bharti अड़ी हुई थी कि भाई उनको हम भी लड़ेंगे और उनको भी, तो मिस tejashwi yadav नहीं तैयार थे, लेकिन उनको दिया गया। ये भी एक गलत निर्णय ही माना जाएगा। और सुरेंद्र यादव की बात है तो सुरेंद्र यादव अभी सतहत्तर आंदोलन वाले नहीं है, सुरेंद्र यादव नब्बे की उपज है। लालू प्रसाद जब राजनीति में आए हैं तो उस समय की, जयप्रकाश यादव भी उसी समय की उपज है।
जी जी जी।
लालू प्रसाद के राजनीति में आने के बाद ही वो आए। ये लोग सतहत्तर वाले नहीं हैं M P M L A, Lalu Prasad और nitish kumar, देवेंद्र यादव, ये सब लोग सतहत्तर वाले हैं। लेकिन सुरेंद्र यादव, जयप्रकाश यादव, ये सब नब्बे वाले हैं। नब्बे के दशक में ये लोग राजनीति में आए और अभी बहुत बुजुर्ग, हाँ बुजुर्ग हो चुके हैं, लेकिन उनका टिकट पर जो आरोप लगा है वो भी अब युवाओं को, जैसे tejashwi yadav आगे बढ़ाए हैं तो युवाओं को मौका दिया जाना चाहिए सबको।
ये अच्छी बात है, युवाओं को मौका मिलना चाहिए। जी जी।
निश्चित तौर पर। तो आप देख रहे होंगे फिफ्टी परसेंट मुझे लगता है कि बिहार की राजनीति में युवाओं को टिकट दिया गया है, फिफ्टी परसेंट। लालू प्रसाद इंडिया गठबंधन जो है पचास परसेंट युवाओं को टिकट दिया है और पचास परसेंट कहिए कि थोड़े बुजुर्ग। मुझे लगता है कि सतहत्तर आंदोलन के किसी को टिकट नहीं दिया गया है। मुझे लगता है कि इंडिया गठबंधन से एक आध अपवाद हो तो अलग बात है, नहीं तो जो भी है मुझे लगता है कि सब साठ के नीचे वाले ही हैं। इंडिया गठबंधन के जो भी उम्मीदवार हैं सब साठ से नीचे वाले हैं, कोई साठ से पार वाले नहीं हैं। सत्तर और पचहत्तर वाले। आप देखिए कि एनडीए गठबंधन ने भी करीब करीब वही काम किया है, कुछ को अपवाद छोड़ दिए। एनडीए गठबंधन से कुछ लोग जो हैं वो उम्र दराज हैं, नहीं तो अश्विनी चौबे का देखिए उन्होंने टिकट काट दिया जो कि पचहत्तर के आसपास थे, सतहत्तर आंदोलन वाले थे। और बाकी सब तो युवा ही युवा हैं या बुजुर्ग कहिए, लेकिन सतहत्तर आंदोलन वाले को अब मुझे लगता है कि हम
मतलब आप कह रहे हैं एक तरह से कि लालू प्रसाद पे जो आरोप देवेंद्र यादव ने लगाया है वो पूरी तरह से मतलब ठीक नहीं है और एक तरह से दुर्भावना से भरा हुआ है।
नहीं। देखिए देवेंद्र प्रसाद जी ने जो आरोप लगाया है उसमें कुछ हद तक तो सच्चाई भी है। जैसे अभय कुशवाहा, बीमा भारती तो बाहरी उम्मीदवार तो हैं ही ना,
जी जी। अर्चना दास भी कुछ इसी तरह के,
अर्चना दास भी बाहरी उम्मीदवार हैं। तो मुझे लगता है कि इंडिया गठबंधन में आठ दस उम्मीदवार हैं जो बाहरी, मुन्ना शुक्ला भी तो बाहरी ही हैं, तो आठ दस उम्मीदवार तो ऐसे हैं जो बघा से हुए, तो लगभग दस उम्मीदवार बाहरी हैं।
दी, दीपक कुमार जो अभी बघा से, जी जी जी।
तो देवेंद्र यादव ने मामला सही उठाया है, कोई गलत उन्होंने नहीं उठाया है, उसमें काफ़ी हद तक सच्चाई है।
हम्म हम्म।
अब पैसे की खरीद बिक्री का मामला तो हम नहीं कह सकते भाई, वो तो वो उनका आरोप है, वो लालू प्रसाद के लिए जांच का विषय है।
कोई नहीं कह सकता इसके बारे में।
भाई हम लोगों को तो ऐसी कोई जानकारी है नहीं कि भाई पैसे दे करके टिकट उन्होंने लिया और क्या है, तो उनका आरोप है और वो लालू प्रसाद का मामला है, वो जांच करें क्या है मामला।
और लेकिन उनके आरोपों की जांच होनी, लालू प्रसाद को ध्यान देना चाहिए, पुराने साथी हैं उनके, और वो लगातार
उन्होंने एक बात ये कही है कि इसका जो है यंग जनरेशन आने वाला भविष्य पे भी असर पड़ेगा, खास करके 2025 के विधानसभा चुनाव की ओर उन्होंने इशारा किया है।
देखिए, ऐसा मुझे नहीं लगता है कि जो असर लोकसभा चुनाव का अलग होता है, विधानसभा का अलग होता है। आप देख लीजिए ना भाई, चौदह का जो चुनाव, उन्नीस का जो चुनाव हुआ था, इंडिया गठबंधन चारों खाने चित हो गए, RJD एक सीट नहीं जीता। सबको लग रहा था कि इस बार भी इंडिया एनडीए चालीसों सीट जीत जाएगा, लेकिन देखिए माहौल कैसे धीरे धीरे बनते जा रहा है। कैंडिडेट आने के कारण आज भले ही अभय कुशवाहा को हम लोग बोलें, लेकिन अभय कुशवाहा वहाँ लड़ाई में तो हैं। जो क्षत्रिय किला माना जाता जाता है औरंगाबाद को, वहाँ उन्होंने अगड़ों पिछड़ों की लड़ाई तो कर दी।
चित्तौड़गढ़ में।
चित्तौड़गढ़ माना जाता था, वहाँ तो अगड़ों पिछड़ों की लड़ाई कर दी, और वो जीत जाएँ तो आश्चर्य की बात नहीं होगी, अच्छी लड़ाई दे रहे हैं। अगर पप्पू यादव नहीं खड़ा होते पूर्णिया से तो बीमा भारती निश्चित तौर पर भारी पड़ती, अच्छी लड़ाई देती। और नवादा में उन्होंने जो कुशवाहा को दिया, अगर राजवल्लभ यादव के भाई नहीं खड़े होते तो वो भी अच्छी लड़ाई देते। तो सीट देखिए, राज
नहीं, लेकिन ये जो सब अगर मगर होता है, ये काम तो नेतृत्वकर्ता का ही है कि वो उसको मैनेज करे।
हाँ। देखिए, राजनीति में कई मजबूरियां होती हैं। जो सत्ता के शीर्ष पर बैठा रहता है, टिकट देने के मामले में दस-दस उम्मीदवार रहते हैं और सबको लेकर के चलना पड़ता है, और उसमें टिकट देने में कहीं कमियां होती है। मुझे लगता है कि राजनीति सभी दलों में ऐसा नहीं है। आप भाजपा में भी देख लीजिए, टिकट का जो बंटवारा हुआ, मिथिलेश तिवारी को टिकट दिया गया बक्सर में, तो उसका विरोध हो रहा है, कई जगहों पे विरोध हो रहा है। चिराग पासवान ने जमुई में अपने बहनोई को टिकट दिया, उसका विरोध हो रहा है। अशोक चौधरी की बेटी को समस्तीपुर में टिकट दिया गया, उसका विरोध हो रहा है। तो सभी दलों में होता है विरोध, ऐसा नहीं है केवल RJD में है और कांग्रेस में है। भाजपा में भी अभी देखिए विरोध हो रहा है, लोजपा में भी विरोध हो रहा है, लोजपा के भी। तो जब चुनाव का समय आता है तो ये विरोध और समर्थन की बात चलते रहती है और सभी दलों के प्रत्याशी इधर से उधर जाते रहते हैं, कोई एक दल का नहीं है। और देवेंद्र यादव भी कई बार दूसरे दलों से चुनाव लड़ चुके हैं, ऐसा नहीं है, वो भी दूसरे दलों से चुनाव लड़ चुके हैं, निर्दलीय चुनाव लड़ चुके हैं। लेकिन एक होता है, हर का एक फेज होता है। झंझारपुर में एक समय था कि देवेंद्र यादव का चलता था, लेकिन परिसीमन के बाद झंझारपुर की परिस्थिति बदल गई और जब परिसीमन हुआ उसके बाद देवेंद्र यादव चुनाव नहीं जीत पाए।
तो एक तरह से कहें कि हमाम में सब नंगा है, कोई भी दूध का धुला नहीं। आरोप लगा देना आसान होता है और आरोप लगा देने से कोई सचमुच दोषी नहीं हो जाता।
बल्कि यूँ कहें कि ये उसकी मजबूरी भी होती है और एक सैद्धांतिक फैसले की भी बात होती है। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव ज़रूर दें। धन्यवाद।